सो ही गाइस जैसे आप यहाँ से अपना बैंक अकाउंट गाइस आप सर्च करके गाइस यहाँ पर उसको ऐड कर रहे हैं, ऐड करने के बाद में गाइस यहाँ पर जब इस तरीके से प्रोसेसिंग हो रहा है गाइस, प्रोसेसिंग होने के बाद में गाइस आपको यहाँ पर एक प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है गाइस, यहाँ पर bank response का। तो दोस्तों आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे गाइस, यहाँ पर आप देख लीजिए आपको bank response का एक प्रॉब्लम देखने को मिला है Google Pay में गाइस। आप ये प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे और गाइस क्यों आ रहा है, आज के इस वीडियो में हम आपको लाइव प्रूफ करके दिखाने वाले एंड बताने वाले हैं। तो दोस्तों उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, वीडियो को एंड तक स्टेप बाय स्टेप वॉच करना पड़ेगा, तभी दोस्तों आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। तो दोस्तों बिना देरी के चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट और आपको बताते हैं कि गाइस आप कैसे bank response problem को सॉल्व कर पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप बैंक सर्च कर रहे हैं, कोई भी बैंक आपका है, तो मेरा यहाँ पर इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक है, मैं यहाँ पर सर्च करके जैसे उस पर क्लिक कर रहा हूँ, कंटिन्यू कर रहा हूँ, उसके बाद में गाइस ये प्रॉब्लम हमको देखने को मिल जा रहा है। तो गाइस हम इसे सॉल्व कैसे करेंगे, यहाँ पर गाइस आपको क्या करना है, पहले गाइस आपको पूरा बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद में दोस्तों यहाँ पर अपने Google Pay एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद में गाइस आपको कोने में प्रोफाइल पे क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पर गाइस आपको एक ऑप्शन दिखेगा यहाँ पर बैंक अकाउंट का, तो गाइस आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में गाइस अगर आपका यहाँ पर बैंक ऐड रहेगा तो यहाँ पर शो हो जाएगा। तो गाइस आपको क्या करना पड़ेगा, इस बैंक पर क्लिक कर देना है। पहले गाइस आपको चेक करना है आपका बैंक यहाँ पर ऐड है कि नहीं है। यहाँ पर देख लीजिए आपका बैंक जो है शो हो रहा है, यहाँ पर जो भी आपका बैंक रहेगा ऐड है, यहाँ पर अगर शो होगा। अगर दोस्तों आपके मो-, एक मोबाइल नंबर से गाइस दो बैंक रहेगा, मान लीजिए इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक मेरा एक है, अगर आपके एक मोबाइल नंबर से दो बैंक है गाइस आपका इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक, तो गाइस आपको ऐड कर सकते हैं। अगर एक मोबाइल नंबर से गाइस एक ही बैंक है तो गाइस यहाँ पर ऐड है, आप इसे नहीं ऐड कर सकते हैं फिर से दोबारा। तो गाइस आपको ऐड करने के लिए केस क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर इसको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में गाइस आपको इस तरीके से इंटरफेस आएगा, आपको कोने में थ्री डॉट पे क्लिक करना है। यहाँ पर गाइस आपको रिमूव अकाउंट का ऑप्शन दिखेगा, उसके बाद में गाइस आपको कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू करने के बाद में गाइस यहाँ पर एक एक करके आपके जितने भी यूपीआई आईडी रहेंगे, मतलब कि आपका बैंक अकाउंट रिमूव हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पर गाइस हमारा जो एक एक करके बैंक अकाउंट का जो यूपीआई आईडी है गाइस यहाँ पर एक एक करके डिलीट हो रहा है। तो यहाँ पर गाइस हम लोग कुछ टाइम वेट कर ले रहे हैं। उसके बाद में गाइस हमारा जो बैंक अकाउंट है यहाँ से सक्सेसफुली डिलीट हो चुका है। अगर यहाँ पर आपका ऐड है तो गाइस आप डिलीट कर लीजिए। उसके बाद में गाइस आपको यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस आएगा ऐड बैंक अकाउंट का। तो दोस्तों मैं आपको बैक चल के पूरा बता दे रहा हूँ आपसे शुरू से। यहाँ पे गाइस आपको क्या करना है, कोने प्रोफाइल पे क्लिक करना है। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर आ जाएगा सेंड मनी का ऑप्शन। पहले गाइस आप में यहाँ पर बैंक दिख रहा था यहाँ पर, लेकिन गाइस आप में अब सेंड मनी का ऑप्शन आ जाएगा, क्योंकि गाइस आप यहाँ पर कोई भी बैंक अकाउंट अब ऐड नहीं किए। तो दोस्तों आपको इस पर क्लिक करना है और जो भी बैंक अकाउंट आपका है यहाँ पर सर्च कर लेना है। यहाँ पर गाइस मेरा इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक है, तो गाइस हम क्या करेंगे, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक यहाँ पर सर्च कर लेंगे। सर्च करने के बाद में गाइस हमारा बैंक आ चुका है। अब गाइस हम इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे गाइस हम इस पर क्लिक करते हैं, नीचे आएगा कंटिन्यू करने के लिए, कंटिन्यू कर देंगे। कंटिन्यू करने के बाद में इस तरीके से प्रोसेसिंग हो, प्रोसेसिंग होने के बाद में गाइस हमारा जो बैंक अकाउंट है इस तरीके से एडिंग बैंक अकाउंट लिखा आएगा। उसके बाद में गाइस आपका बैंक अकाउंट इस तरीके से सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा। यहाँ पर गाइस हमारा बैंक अकाउंट भी ऐड हो चुका है। अब गाइस हम यहाँ पर कुछ भी नहीं करेंगे, हम बैक चले जाएंगे। अब हमारा बैंक अकाउंट दिखा दे रहा हूँ, इस पर क्लिक करेंगे, हमारा बैंक अकाउंट यहाँ पर शो हो गया। अब गाइस आप इस पर अगर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद में गाइस आपको यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन दिखेगा फॉरगेट यूपीआई पिन का। तो दोस्तों आप में सेट यूपीआई पिन भी दिख सकता है अगर आप पहली बार कर रहे हैं तो। दोस्तों यहाँ से आप अपना यूपीआई पिन सेट कर सकते हैं, अपने एटीएम कार्ड का नंबर डाल के लास्ट का डेट और एक्सपायरी डेट डाल के। यहाँ पर लास्ट का डेट डालेंगे और यहाँ पर एक्सपायरी डेट डालेंगे तो आपका यूपीआई पिन चेंज हो जाएगा, मतलब आप यूपीआई पिन लगा सकते हैं। सो दोस्तों अगर आपको यूपीआई पिन लगाने नहीं आ रहा है तो गाइस उसके भी टॉपिक पर मैंने वीडियो बना दिया और अपने चैनल पर अपलोड भी कर दिया। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप जाके वहां से देख सकते हैं। अगर दोस्तों आपका इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम है तो गाइस आप उसको पहले देख लीजिएगा कि गाइस आपका बैंक अकाउंट ऐड है या फिर नहीं है। अगर ऐड रहेगा तो ये प्रॉब्लम आपको आएगी, अगर नहीं रहेगा तो दोस्तों आप ऐड कर लीजिएगा इस तरीके से। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी और दोस्तों वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और दोस्तों आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि जो मैं वीडियो अपलोड करूं और उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहले पहुंचे। तो दोस्तों आप बेल नोटिफिकेशन भी दबा दीजिएगा ताकि जो मैं वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहले पहुंचे और जो भी आपका प्रॉब्लम रहे सॉल्व होता रहे। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं Next video में, तब तक के लिए बाय बाय।